Prayagraj में Atique Ahmed और अशरफ को गोली मारकर हत्या कर देने के बाद क्या हालात है, वो रिपोर्ट हम आज आपको दिखाते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं उस इलाके में जिसे अतीक का इलाका कहा जाता था। ये इलाका है चकिया इलाका और यहां से शुरुआत होती है इस इलाके की। पुलिस के जवान हमें यहां दिखाई दे रहे हैं और पूरा जो आज ये इलाका है वो इस वक्त छावनी में तब्दील हो चुका है, क्योंकि जिस तरीके की घटना कल हुई उसके बाद में कोई भी यहां बाहर नहीं निकल रहा, सड़कों पर सन्नाटा पसरा है। दो चार लोग ही जिन्हें जरूरत है वो बाहर अपने काम के लिए आ रहे हैं। इसके अलावा आप अगर दूसरी तरफ भी नजर दौड़ाएंगे तो वहां भी आपको सन्नाटा नजर आएगा। दुकानें बंद हैं, दुकानें नहीं खुली, लोग अपने घरों में हैं, पुलिस के जवान हैं वो चौराहों पर खड़े हुए हैं और किसी भी तरीके की जरूरत अगर पड़ती है तो पुलिस बल का भी इस्तेमाल करें, इसके भी प्रशासन की तरफ से बात कही गई है। लेकिन ये जो इलाका जो एक समय में Atique Ahmed की सल्तनत हुआ करता था, यहाँ के लोग Atique Ahmed को लेकर के अलग ही राय रखते हैं, क्योंकि जब असद का एनकाउंटर हुआ तो कई तरह की अलग अलग प्रतिक्रियाएं आए। लेकिन कल रात साढ़े दस बजे Atique Ahmed और अशरफ को जिस तरीके से तीन शूटर्स ने मीडिया के सामने, कैमरों के सामने गोली मारी, उनकी हत्या हो गई, मौका वारदात पर वहां पर दम तोड़ दिया दोनों ने। उसके बाद से Prayagraj में हालात इस वक्त काफी संजीदा बताए जा रहे हैं और दिखता भी है कि सड़कों में आप देखिए किस तरीके का सन्नाटा इस वक्त दिखाई दे रहा है। साफ है कि ऐसे समय में जब पुलिस प्रशासन पूरी एहतियात बरतता है, धारा एक सौ चवालीस उत्तर प्रदेश में लागू कर दी गई है, Prayagraj के हर चौराहे पर पुलिस का पहरा है और इसके साथ ही साथ इंटरनेट की के साथ साथ आप सेलुलर सर्विसेज यानी कि नेटवर्क की सुविधाओं को भी इस समय बंद कर दिया गया है, ताकि किसी भी तरीके से गलत प्रचार या किसी भी तरीके के गलत संदेश लोगों तक ना पहुंचे। साफ है कि आज का दिन काफी महत्वपूर्ण है। Prayagraj में हालत और जो हालात है वो संवेदनशील बने नजर आते हैं और वो इलाका जो Atique Ahmed की सल्तनत था आज सन्नाटे में पसरा हुआ दिखाई देता है।